Safalta Sutra में आपका हार्दिक स्वागत है। गांधी जी और गीता का रहस्य। एक बार महात्मा गांधी के पास एक व्यक्ति आया। उसने गांधी जी से कहा, मैं आपसे गीता का रहस्य जानने आया हूँ। महात्मा गांधी उस समय आश्रम की भूमि फावड़े से खोद रहे थे। उन्होंने उस व्यक्ति से कहा कि आप बैठिए, और फिर वे भूमि खोदने के काम में जुट गए और काफ़ी देर तक भूमि खोदते रहे। जब उन्हें खोदते खोदते काफ़ी देर हो गई तो उस व्यक्ति का धैर्य जवाब दे गया और उसने गांधी जी से कहा, मैं इतनी दूर से आपकी ख्याति सुनकर गीता का मर्म समझने आपके पास आया था, लेकिन आपको तो सिर्फ काम का महत्व ही अधिक जान पड़ता है। इस पर गांधी जी हंसते हुए बोले, भाई, गीता का रहस्य ही तो मैं आपको समझा रहा हूँ। कहाँ समझा रहे हैं? कब से यहाँ बैठा हूँ, आपने एक शब्द भी नहीं कहा। वह व्यक्ति गांधी जी से बोला। गांधी जी ने कहा, बोलने की आवश्यकता ही क्या है? गीता का उपदेश ही यह है कि बस कर्म करो। मैं तब से आपके सामने कर्म ही तो कर रहा था। और गीता का रहस्य भी यही है, निरंतर कर्म करो, फल की आशा मत करो। गांधी जी के इस उत्तर को सुनकर उस व्यक्ति को गीता का रहस्य समझ में आ गया और वह गांधी जी को प्रणाम कर बिना कुछ कहे वहां से चला गया। तो दोस्तों, गांधी जी पर यह प्रस्तुति आपको कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। इस प्रस्तुति को लाइक व शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल Safalta Sutra को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें ताकि आपको ऐसे ही उपयोगी, ज्ञानवर्धक व शिक्षाप्रद वीडियो मिलता रहे। धन्यवाद।